क्योंकि अभी कुछ और खास मेहमान भी हमारे साथ इस मंच पर मौजूद रहेंगे, उनसे भी डिस्कशन हमें करना है, क्योंकि बहुत सारे पहलू हैं अलग-अलग सेक्टर्स को लेकर, अलीगढ़ को लेकर, किस तरह उद्योग यहाँ पर आगे बढ़ रहा है और क्या यहाँ पर कार्य किए जा रहे हैं। अलग-अलग सेक्टर्स से जो खास मेहमान इस वक्त हमारे बीच मौजूद हैं, उन सभी से हर एक पहलू को लेकर डिस्कशन हम करेंगे। और साथ ही कुछ लोग शिक्षा के क्षेत्र से हमारे साथ होंगे और स्वास्थ्य के क्षेत्र से भी हमारे साथ कुछ खास मेहमान होंगे। और अब मंच पर अगले पैनल को मैं बुलाऊंगी, लेकिन उससे पहले रघुराज सिंह, श्रम और सेवायोजन मंत्री, आप, आप प्लीज मंच पर आए। जी मीडिया आपका स्वागत करता है। विजय सिंह, जिला पंचायत अध्यक्ष हैं आप, प्लीज मैम आप मंच पर आए। जी मीडिया आपका भी स्वागत करता है। और मेरे वरिष्ठ सहयोगी चूंकि अजीत इस वक्त मौजूद है, bureau chief of Uttar Pradesh Pawan Singh, आप प्लीज मंच पर आए, क्योंकि इस वक्त जो खास मेहमान हमारे बीच मौजूद हैं उन्हें वक्त हो चला है उनका स्वागत करने का, तो ये बुके भेंट कर उनका स्वागत करें दोनों का, अजीत और पवन। अभी हर एक सेक्टर से खास मेहमान लगातार हमारे साथ इस मंच पर मौजूद रहेंगे। अभी आपने जिस तरह से संदीप सिंह को सुना, इसी तरह कई और पहलू पर डिस्कशन होगा। इस पैनल को आगे बढ़ाएंगे मेरे सहयोगी अजीत, और कई सवाल जवाब भी होंगे। Over to you Ajit.
Raghuraj Singh का नाम सभी लोग आप जानते हैं, लेकिन इनकी जो शब्द हैं इसको आप बहुत बार देखा होगा, बहुत चुभने वाले शब्दों का इस्तेमाल करते हैं। तो जी मीडिया के मंच पर पहले तो आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
पहला सवाल कि रघुराज सिंह शाक्य जब भी बोलते हैं तो वो बातें अखिलेश यादव को खराब लगती है। कभी आप बोलते हैं चांदी का चम्मच लेकर पैदा हुई हैं, कभी आप कहते हैं कि ये तो परिवारवाद है।
नहीं तो इसमें गलत क्या कहा? अगर वो अखिलेश यादव स्वयं राजनीति करते तो शायद कहीं बाबू की नौकरी कर रहे होते। अगर मुलायम सिंह जी, मुलायम सिंह जी के पुत्र न होते तो वो क्या मुख्यमंत्री बन सकते थे? नहीं बन सकते थे। तो इसमें मैंने गलत कुछ नहीं कहा। उनको मेरे सामने डिबेट में बैठा लो, हाँ आमने सामने डिबेट हो जाए। अगर वो क्वालिफाइड है तो उन्हें आप नेता मान लेना, नहीं तो फिर मुझे मान लेना।
वो तो कहते हैं कि मुझे ऐसी बातों का जवाब ही नहीं देना।
और ठीक है, नहीं देना तो हम ही कौन सा उनका जवाब दे रहे हैं, हमने कौन सा संज्ञान लिया है?
और फिर वो आपको ये भी कह देते हैं कि आप सिर्फ मुद्दों से भटकाते हैं इस तरह के बयान देकर।
नहीं, हमने भी, हमने भी कौन सा उनका संज्ञान लिया है? हमारे पास देश में दो पप्पू हैं, प्रदेश के पप्पू हमने उनको कहा है और राष्ट्र के पप्पू मैंने राहुल के लिए कहा है। दो पप्पू हैं, जब तक ये दो पप्पू हैं तो हमारी सरकार बनी रहेगी।
अब तो दो पप्पू से कंस और दुर्योधन पे आ गया मामला।
तो ये तो स्वाभाविक है ना।
तो मैंने तो सही कहा है, मैंने कोई गलत नहीं कहा है। अगर वो सोने की चम्मच लेके पैदा ना होते तो शायद मुख्यमंत्री या नेता ना होते। वो तो बहुत विश्वास में थे कि हमारी सरकार बन रही है, तो मैंने तभी कहा था कि उनकी सरकार नहीं बनेगी। और इस बार जब विपक्ष में बैठ लेंगे ना, तो अगली बार तो ये स्थिति होगी कि विपक्ष में भी नहीं होंगे, ये स्थिति होगी, क्योंकि उनका जो दूरदर्शी प्लान है वो देश की जनता सब समझ गई है। वोटों के आधारित काम करते थे। देखिए मेरे विभाग में उन्होंने केवल मुस्लिम कन्याओं के विवाह के लिए पैंतीस हजार रुपये देते थे 2017 से पहले। मैं 2018 में बना हूं, तब से हमने कन्या किसी की भी हो, चाहे वो ब्राह्मण की हो, चाहे वो ठाकुर की हो, चाहे वो बनिए की हो, चाहे वो किसी भी पक्ष की, वाल्मीकि की हो, किसी कन्या तो कन्या है ना, उसमें भी भेदभाव
तो अखिलेश यादव वर्ग विशेष की राजनीति कर रहे थे,
वो करते हैं, हम नहीं करते। हमने देखिए उनका एक भी काटा नहीं और बढ़ाया। वो पैंतीस हजार देते थे, हमने पिचहत्तर हजार देना शुरू किया। मेरे विभाग ने मेरे नेतृत्व में दो लाख आठ हजार कन्याओं का विवाह किया है। हमने कन्या किसी की हो भेदभाव नहीं किया। वो भेदभाव करते, वोट की राजनीति करते थे।
लेकिन लेकिन वो आपको कहते हैं कि आप भेदभाव करते हो।
हम वोट के हम भेदभाव हम भेदभाव मैडम हम भेदभाव करते तो मुसलमानों को नहीं देते।
जब कार्रवाई होती है, बुलडोजर एक्शन होता है, तो तब आप भेदभाव करते हो।
हमने कोई काटा हो तो बता दो। हम भेदभाव क्योंकि हमको वोट नहीं देते, मैं हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं कि वोट नहीं देते, लेकिन हमने काटा एक भी नहीं है, हमने सबको जोड़ा है। हमने सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास जीतने का काम किया है। हमने राशन दिया है 80 करोड़ लोगों को देश में, प्रदेश में 15 करोड़ लोगों को राशन दिया है, उसमें सर्वाधिक वो लेने वाले हैं। मैंने दो लाख आठ हजार कन्याओं का विवाह किया है, जिसमें 40 परसेंट मुस्लिम कन्याओं का विवाह किया है। मुझे पता है कि वोट नहीं मिलेगा, मुझे पता है।
लेकिन वो तो कहते हैं कि जाति देख के बुलडोजर चला रहे हैं आप, जाति देखकर बुलडोजर चला रहे हैं।
है जी, ये यही तो गलत है। ऐसा है बदमाश अगर वो मुस्लिम होगा या वो ठाकुर समाज से होगा या वो वैश्य समाज से होगा तो बदमाश की जाति रखोगे आप, आतंकवादी की जाति रखोगे आप। अगर आतंकवादी और औरंगजेब की आप बात करोगे तो ये नहीं चलेगा इस देश में। इस देश में हिंदू हित की बात करेगा वही देश पे राज करेगा, सीधी सी बात है।
मदरसों से आतंकवादी निकलते हैं।
जो हिंदू हित की बात करेगा देश में आज आदरणीय मोदी जी हैं और प्रदेश में आदरणीय योगी जी हैं। या अगर हम हिंदू हित की बात छोड़े, बहुसंख्यकों को मारेंगे आप, नहीं चलेगा, आप हिंदुस्तान में नहीं चलने वाला ये।
आज एक ट्वीट किया है बसपा सुप्रीमो मायावती ने, अखिलेश यादव आजमगढ़ की जेल में सपा विधायक रमाकांत से मिले, उनके ऊपर कई सारे लोगों की शराब में मौत का आरोप है, गैंगस्टर लगा है। मायावती ने ट्वीट करके कहा है कि अखिलेश यादव जो जेल में बंद हो मुस्लिम समुदाय के लोगों से क्यों नहीं मिलते, राजनीति तो करते हैं मुस्लिम की।
देखिए चोर चोर मौसेरे भाई हैं, दोनों के विषय में क्या कहूं।
क्या कहूं मैं, न मायावती के विषय में कुछ कहना चाहता, ना उनके विषय। उनके पास सब दोनों के पास प्रॉपर्टी डीलर और अपराधी लोग हैं। इनके पास बेसिक नेता एक भी नहीं है, ना तो सपा के पास है ना बसपा के पास है। हमारे पास बेसिक नेता है।
ठीक,
अस्सी परसेंट हमारे अच्छे हैं, बीस परसेंट हमारे भी आ गए बाहर से।
ठीक, ठीक है, मैं आपका वापस से रुख करूंगी। विजय सिंह जिला पंचायत अध्यक्ष हैं आप, एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
अलीगढ़ की बात करेंगे चूंकि आज अलीगढ़ की धरती पर मौजूद हैं, यहाँ के तमाम मुद्दों को लेकर भी डिस्कशन आपसे करेंगे, लेकिन अभी अलीगढ़ को आप कहाँ पाती हैं उत्तर प्रदेश के अंदर?
नंबर वन,
आप महिला हैं, आधी आबादी से आती हैं, सरकार भी महिला सशक्तिकरण की बात करती है, तो आपको लगता नहीं कि जो 10 साल पहले था और आज में कितना फर्क आप देख रही हैं महिलाओं को लेकर बेसिकली, क्योंकि आपकी सरकार, आ, जो मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, महिलाओं को लेकर बहुत सारी फोर्सेस के गठन, एंटी रोमियो गठन, उस जगह पे आप कहाँ पाती हैं?
मैं नारी सशक्तिकरण में सबसे हमारा देश नंबर वन पे है। नारी सुरक्षा, नारी सम्मान और नारी स्वावलंबन। पहले महिलाओं को बाहर भी नहीं निकल, निकलना पड़ता था, अब महिलाएं सब बाहर निकल रही हैं और सुरक्षा में हैं। कोई किसी से डर नहीं है। रात में आ रही हैं, दिन में जा रही हैं, कोई भी किसी प्रकार की कोई किसी को परेशानी नहीं है। महिलाओं को सबसे ज़्यादा सुरक्षा दी जा रही है और राजनीति में हो या किसी भी क्षेत्र में हो, उनको बढ़ावा दिया जा रहा है।
और जो ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएं हैं वहां पर आज भी कई ऐसे गांव हैं जहां पर जागरूकता की कमी है। बेटियों को आज भी कई ऐसे गांव हैं जहां पर पढ़ाया नहीं जाता। हर कोई ऐसा नहीं है, लेकिन अभी भी वो जागरूकता नहीं आई है जो आनी चाहिए।
मैं भी गांव-गांव जाती हूँ, यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि बेटियों को स्कूल भेजो। अब बेटियों में कोई भेदभाव नहीं है, कोई डर नहीं है, क्योंकि हमारे देश के योगी आदित्यनाथ जी भी बेटियों की सुरक्षा के लिए, पढ़ाई के लिए बहुत ज़्यादा अग्रसर हैं।
महिलाओं की बात होती है तो आपके पास जो जिला पंचायत अध्यक्ष हैं, आप बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है, जो रूरल एरिया है वहाँ के डेवलपमेंट को लेकर, विकास की गति को बढ़ाने के लिए ग्राम पंचायत, प्रधानमंत्री का भी फोकस पंचायती राज व्यवस्था पर है कि उसको कैसे, उसको किस तरह से आप आगे ले जा रही हैं। क्योंकि अलीगढ़ में ये, अ, संदीप सिंह थे, वो बता ही रहे थे, देखिए यहाँ कैसे इसको नंबर 1 बनाना, स्मार्ट सिटी है, तो उसमें भी आप लोगों का बहुत योगदान होगा, विशेष तौर से महिलाओं का, और ज-, जहां पर आप जिला पंचायत अध्यक्ष है तो किस तरह से आगे ले जाएंगे?
मैं यहाँ पे बेसिक स्कूलों में भी जाती हूँ और सरकारी स्कूलों में भी जाती हूँ, तो यहाँ पे महिलाओं के लिए और बेटियों के लिए शौचालय बनाए जाएं।